नमस्ते, मैं हूँ सरिता। आज मैं अपने किचन में बनाने वाली हूँ हरी मटर की घुघरी, वो भी बिना मसाले की।
तो आइए चलते हैं किचन में। कढ़ाई में मैंने डाला है देसी घी और इसके गर्म हो जाने पर मैं डाल रही हूँ जीरा, कटा हुआ लहसुन और हरी मिर्च। इसके गुलाबी होते ही हम इसमें आलू और मटर को डाल देंगे। इसे कड़छी से चला देंगे और इसी समय हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने से आलू और मटर पानी छोड़ देंगे और उसी पानी से, सब्जियों के पानी से ही ये पक जाएगा। इसमें हमें अलग से पानी नहीं डालना है, वरना स्वाद उबला हुआ हो जाएगा। और इसे 10 मिनट के लिए ढक देंगे। 10 मिनट हो गया है। आइए इसे खोलकर थोड़ा सा चला देते हैं। देखिए सब्जियों ने पानी छोड़ दिया है, लेकिन अभी ये पका नहीं है, इसलिए हम इसे एक बार फिर से ढक देंगे। पाँच मिनट हो गया है, एक बार फिर खोल के देखती हूँ क्या हाल है। अभी थोड़ा पानी है, हमें इसी पानी से अपनी घुघरी को पका लेना है, वरना इसका पोषक तत्व तो खत्म हो जाएगा और स्वाद भी कम हो जाएगा। तो इसी पानी से हमें ढक के पका लेना है। जब ये पानी सूख जाएगा तब हम इसे खोल देंगे और थोड़ी देर भून लेंगे। अब हम इसमें धनिया की पत्ती डाल देंगे और नाश्ते के लिए घुघरी तैयार है।